चाहिए बत्चीत करते हैं ये तो हम सब का फेवरेट काम है तो हमें यहाँ पर बच्चों बोग क्या सिखाना है जिस तरह से रोज आम बोलचाल में वो बत्चीत करते हैं जिस तरह से वो कॉन्वर्जेशन करते हैं हमें बस उस conversation को उनको यहां पर English में किस तरह से बोलना चाहिए किस तरह से questioning होनी चाहिए किस तरह से inquiries होनी चाहिए किस तरह से लोगों को या दूसरे में friends को thank you भोना चाहिए gratitude होना चाहिए यह सारी चीजे हमें यहां पर बच्चों को सिखानी है ताकि वो एक दूसरे से अच्छे से बात कर सके हम यहां पर बच्चों को sentence formation भी सिखाएंगे कि किस तरह से repeatedly वो sentence का use करके अपनी inquiries को कर सकते हैं या फिर अपने sentence को पूरा कर सकते हैं अब इस lesson में बहुत सरे नए नए words आये हैं like pen, sharpener, eraser, stone, earrings यह सारी चीज़ों के नाम उनके meaning हम यहां पर बच्चों को समझाएंगे हम बच्चों को यहां पर थोड़ी बहुत लिखने की भी practice कराएंगे यहां पर बच्चों के कौन से values build up होंगे इससे कि वह politeness सिखेंगे वह क्याब लेंगे एक दुसरे के साथ रहने वाले बातचीत के जुम्ले हैं वह सिखेंगे इससे क्या होगा इससे ना सिर्फ इनकी इल्मी तरखी होगी बलके यहां पर उनकी समाज तरखी का भी हम खयाल रखेंगे जिससे एनिवी 2020 के हमारे जितनी भी मखासित हैं वह हासिल हो जाएंगे अब यह सबख हमें बच्चों को discussion based पढ़ाना है तो चलिया यह शुरू करते हैं यह सबख let's speak मेरे साथ और हां यह जित lesson है यह हमारा दूसरे यूनिट का lesson है चलिया यह शुरू करते हैं